हम आज पवन सुत्य हनूमान की कथा सुनाते हैं जो रोम रोम मेरा मसिया की छवी बसाते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीर उस महावीर की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जे ख्यानी गुड़के निधां जै महामीर हनुमान जे ख्यानी गुड़के निधां जै महामीर हनुमान पुंजी का स्थिला नाम था जिसका स्वल्द की थी सुन्दरी वानर राज कुझर के जनमी नाम हुआ अंजनी नुमान कपी राज के सरी ने उससे ब्याह रचाया था गिरिना मकशंग पर क्या आनंद मंगल इचाया था राजा के सरी को अंजना का रूप लुभाया था देख देख अंजनी कोन का मन हरिशाया था वैसे तो उनके जीवन में थी सब खुशहाली प्रंत गोद अंजनी मा की संतान से थी खाली अब सुनो हनूमत कैसे पवन के पुत्र कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पजलंग मली उस महा मली की काठा काते हैं हम कठा सुनाते हैं देखानी ुणके निखा ने महा मेर हन्ता पेजानी पुड़िके निखा, नै महावीर हनुमा पूत्र प्राप्ती कारण अंजना तपकी ना भारी मतंग मुनी हो प्रसन हुए अंजना के हितकारी बोले मुनी वक्टा चल जाओ हे देवी अंजना वक्टे श्वर भगवान को जप और तप से प्रसन करना अंजना ने आकाश गंग का पावन जल पिया घोर तपस्या करके वायू देव को प्रसन किया अंजनी मा को स्पर्श किया वायू का इक जों का पवन देव हो प्रकट उन्हें फिर पुत्र प्रदान किया इस कारण वजरंग पवन देव के पुत्र कहाते हैं वजरंग बई उस महावली की आखा आते हैं हम तखा सुनाते हैं वे जानी जुड़के निवार जै महा देल हनुमार वे जानी जुड़के निवार जै महा देल हनुमार राजा के सरी और यंजना करते नित शिव पूजा शिव भक्ती के बिना नहीं था का मूने दूजा हो प्रसन शिव प्रकट हुए तब अंजना वर मांगी हे शिव शंकर पूत्र मिरा हो आपके जैसा ही शिव जी बोले अंजना होगी पूर्ण तेरी इच्छा मेरे अंश का ग्यार वारुद्र ही पूत्र तेरा होगा जन्म लिये बजरंगी घट गए संकट के वादल चैत्र शुक्ल की पंदराती और दिन था शुभ मंगल बजरंगी तब से शंकर के अवतार कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं पंदरंग मली उस महा मली की काथा काते हैं हम कथा सुनाते हैं ते जानी दुणके निधा ऐ महा मेर हनुआ के जानी दुणके निधा ऐ महा मेर हनुआ के सरिनन्दन का है भग तो प्यारा था बच्पन जूल रहे थे चंदन के पलने में सुख रंजन काम काज में लगी हुई थी तब अंजनारानी सुरज को फल समझ उन्होंने खाने की ठानी उड़ने की शक्ती पवन देवने उनको देही दी थी उड़ने लगे सुरज का फल खाने बाला बजरंगी वायु देव को चिंता हुई मेरा बच्चा जल ना जाए सुर्य देव की किरणों से मेरा फूल जुलस ना जाए बर्फ के जैसी वायु देव यूं हवा चलाते हैं पजरंग बनिंस महाबली की अधा लाते हैं हम तथा सुनाते हैं क्यानी जुड़के निवार जैनाहा बीर हनुमार जैनाहा बीर हनुमार सूर्य देव ने उनको आते देखा अपनी योर समझ गए वो पवन पुत्र है नहीं बालक घोई योर शीतल कर ली सूर्य देव ने अपनी गरम किर्णे है पवन पुत्र गुरुरत पर चड़कर सूर्य लगे ग्रसने हम अवस्या को राहु सूर्य ग्रसने को जब आया बजरंगी का खेल देख के वड़ा ही घबराया इंद्र देव को आकर सारा हाल खबत लाया बोला इक बालक से मैं तो प्राण छुड़ा लाया इंद्र देव को साथ मिले कर राहु आते हैं पावन कथा सुनाते हैं बजरंग बली उस महामली की काथा आते हैं हम कथा सुनाते हैं ते जानी बुण के निहां तै महामीर हनुआ ते जानी बुण के निहां तै महामीर हनुआ साथ इंद्र को लेकर वापस राहु जब आया बाला जी की मार से खुद को बचा नहीं पाया मार मार कर राहु को जब कर डाला बेहाल दोले एरावत को खाने मांजनी के लाल एरावत की रक्षा करने इंद्र बने फिर ढाल बाला जी की शक्ति का देखें जब इंद्र कमाल समझ खिलोना बाला एरावत को पकड़ लिये इंद्र देवता को भी अपनी बुजा में जखर लिये फिर इंद्र देव क्या करते हैं आगे बत लाते हैं बजरंद बई उस महा बली की दाधा आते हैं अम पथा सुनाते हैं जै ज्यानी जुड़के निगार जै महा देल वनुमार जै ज्यानी जुड़के निगार जै नहा देल वनुमार वार किया जब वज्र सेंद्र ने उनकी ठोडी पड़ मुर्छित होकर पवन पुत्र गिर गय गिर कंदरा पड़ हिंद्र देवता क्रोधित होकर गती रोकली अपनी तीनों लोक के प्राणी करने लगे त्राही त्राही सारे देवताओं को न सुझी जब कोई भी आस ब्रह्माजी को लेकर पहुँचे पवन देव के पास ब्रह्माजी ने हात जब उनके अंगों पर फेरा खन में दूर हुई बाला बजरंगी की मुर्छा बरदान उन्हें देदे के सारे देव मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बजरंग बली उस महामली की काथा आते हैं हम कथा सुनाते हैं ते जानी बुण के निहां एं महामीर हनुआ ब्रह्म देव ने बजरंगी को यह वरदान दिया ब्रह्म कभी नहीं लगेगा इसको यह एलान किया बोले इंड्र तेरा शरीर होगा वज्र के जैसा कथोर सुर्य देवता बोले देख के सेहसे उनकी ओर मेरे तेज से होगा बाला तू तो शतावधान वरुन ने अपने पाश और जल से बचने का दिया वरदान कहने लगे यमराज तू मेरे दंड से रहेगा दूर और बहुत से देवों ने वरदान दिये भरतू इस कारण बजरंग सब देवों के देव कहाते हैं वजरंग भई यस महाबलीक τα घागाते हैं हम पतखा सुनाते हैं पेकयानी जुड़के निखाम, जय महाबेल हनुमा पेकयानी जुड़के निखाम, जय महाबेल वनुमा जुक जाएंगे तेरे आगे बड़े बड़े अभिमान तुझे युद्ध में कोई पराजित कर नहीं पाएगा तुझे साचा हेगा वैसा रूप बनाएगा संकट हारी तु सबका ही होगा हितकारी कहने लगे फिर इंद देव है वजरंग वलधारे तेरी हनु तूटी जो बालक लागा वजर मेरा इस कारण हनुमान रखा मैं आज से नाम तेरा हनु तूटने के कारण हनुमान कहाते है पावन कथा सुनाते है पजरंग मली उस महा मली की काथा काते है हम कथा सुनाते है वे जानी बढ़ प निआ तैनहा मीर हनुमान देजानी उड़के निखान, ने महावीर हनुमान नटखट चंचल ऐसे थे बालापन में हनुमान बजरंगी की चंचलिता से रिश्मुनि थे हैराई रिशियों ने सोचा बालक में नहीं अच्छा भीमान श्राप दिया इस कारण इसका हो जाए कल्यान होके बड़ा करना है इसको राम प्रभु का कार रिशिवर बाबा बजरंग का यूं करते थे सतकार ठीक समय पर इसे जो शक्ती याद दिलाएगा हम रिशियों के श्राप से छुटकारा मिल जाएगा रिश्मुनि साधू संत इनकी जैकार लगाते है बजरंग मैं इस महापली की का भागाते है हम पत्वा समाचे है वे ज्यानी जुड के निवार जैनाहा बेल वनमा वे ज्यानी जुड के निवार जैनाहा बेल वनमा मात शिक्ष से राम चरित्र का पूरा ज्यान मिला बजरंगी को सब देवों से ही वरदान निला अंजनी मावा दर्श चरित्र की कथा सुनाया करती भक्त का और भगवान का अंतर उन्हें बताया करती इक दिन अंजनी माता बोली जाओ मेरे लाला सूरिदेव से शिक्षा लो ये है आदेश मेरा मा इच्छा को रख आखों पर धर कर शक्ती मान सूरिदेव से शिक्षा लेने जा पहुँचे हनुमान सूरिदेव से शिक्षा लेने बजरंगी जाते हैं बावन कथा सुनाते हैं अजरंग मली उस महा मली की काथा आते हैं हम कफा सुनाते हैं जे जानी दुड़के निखा मैं महा मीर हनुमान ते जानी दुड़के निखा मैं महा मीर हनुमान राम रूप में धर्टी पर विश्णू अवतार लिये अवदपुरी में रूम मची जग पे उपकार किये शिवशंकर जीवन के मदारी पहुँचे राजद्वार साथ में इकवा नर्था जिसकी सुन्दर ताव अपार नाच देखने राम सहित्या पहुँचे चारों भाई नाच नाच बजरंग ने अपने प्रभू को हसी दिलाई राम जी बोले हमसे चाहे कुछ भी ले लो मदारी ये वानर दे दो हमको ये है इच्छा हमारी भग्द के संग भगवान ये कैसे खेल रचाते हैं बजरंग बई उस महाबली की का घागाते हैं अम पथा सुनाचे हैं ये जानी गुण के निगार जै नहा देल वनमार ये जानी जुड़के निगार जै नहा देल वनमार वानर रूक में भगवन को गो भात भा गया तिहूं लोक में भग को आनन मंगल इच्छा गया कुछ ही देर में शिवजी अंतर ध्यान हो गये परंभत बजरंगी को भगवान मिल गये तनमन धन से करते बाला राम की सेवा इक दिन अपने प्यारे भक्त से राम ने ये कहा क्रिशे मूक परवत पर जाओ अब तुम बजरंगी जाके वहां कर लेना तुम सुग्रीब से संधी रभू की आज्या लेकर वाला दोते जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बजरंग मली उस महामली की काथा आते हैं हम पत्वा सुनाते हैं ये जानी दुड़ के निधा नहा मेरे हनुआ ये जानी दुड़ के निधा नहा मेरे हनुआ राम की आज्या का पालन बजरंगी ने किया पंपा पुर्जा करकीनी सुग्रीव से मेत्रता कपी राज सुग्रीव ने उनको सचीव मान लिया भाई के जैसा बजरंग को आदर सम्मान दिया राज के कारण सुग्रीव का दुश्मन बाली हो गया सुग्रीव मेरा भाई है आफिर ये भी भूल गया विपद काल में वालाने की सुग्रीव की रक्षा बोले मेरे होते वाली कुछ नहीं कर सकता बुरे समय पर मित्र हिमित्र के काम आते हैं बजरंद बई उस महावली की काथा आते हैं, हम पथा सुनाते हैं, जे ज्यानी दुड़ते निधा, जै महामीर हनुमाँ बजरंद श्री राम पिता की आग्या पाते हैं, चौदा बरस सी अराम लठन वनवास को जाते हैं पंचवटी में राम प्रभू पुटिया बनवाते हैं, महल के वासीवन में अब जीवन भिताते हैं रावन की आग्या से मारिच की ये चतुराई, कंचन का म्रिग बनके सामने आया हर जाई कंचन का वो हिरन देख कर बोली सीता माई, सोने का वो हिरन पकड कर लादो रघुराई राम प्रभू फिर सोने का म्रिग पकडने जाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं अजरंग बली उस महा मली की बाथा आते हैं, हम कथा सुनाते हैं जे जानी दुड़के निधा, जै महा मेर हनुआ जे जानी दुड़के निधा, जै महा मेर हनुआ राम प्रभू को गए हुए जब बहुत समय बीता भाई को ढूंडने लक्षण निकले फीच लखन रेखा फिर तो साधू वेश में आया वोरा खसरावन लंका में सीता को उठा कर ले गया वो दुश्मन खोज लगाते सीता जी की राम और लक्षमन लाचारी में दोनों भाई फिर ते थे वनवन सुग्रीव की आग्या से हनुमत पहुचे उनके पास बोले भगवन पहचाना क्या मैं हूँ आपका दास कैसे भगत और भगवान मिले आगे बतलाते हैं बजरंद बली उस महाबली की आखा आते हैं हम पत्वा सुनाते हैं वे जानी दुड़ के निदा जैना हा देल हनुमा वे जानी दुड़ के निदा जैना हा देल हनुमा रूप देखते जस्वी उनका कहने लगे हनुमान लगता है मुझे को नहीं तुम साधारण इंसान आप हो ब्राम्भा विश्णू या हो स्वयम ही आप महेश स्रिष्टी के सामी में धरा पर लिया है मानववेश ब्राम्हन वेश में अपने भट को राम लिये पहचान पवन पुमार से बोले लख्मन सुनो है बुधी मान नाम मेरा है लखन ये मेरे भाई बड़े है राम खोज तफिर ते जनक नंदनी को हम सुब हो शाम हम जंगल जंगल भटक के उनकी खोज लगाते हैं पवन कथा सुनाते हैं अज रंग बली उस महा मली की काथा काते हैं हम कथा सुनाते हैं ते जानी बुड़े निहाँ ऐ महा मेरे हनुआ ते जानी बुड़े निहाँ ऐ महा मेरे हनुआ ये सुनकर बजरंगी आ गए असली रूप में रोते हुए वो गिर गए अपने प्रभू के चरणों में फिर अपने भक्त को राम ने हाथों से उठा लिया भर के भुजा में वड़े से हसे कंठ लगा लिया लखन को अपने कंठ लगा कर कहने लगे हनुमान आपका दर्शन पाते ही मेरा हो गया कल्या दोनों पले कर वजरंगी आये सुग्रीव के पास बोले कपिश्वर ये वो है के मैं हूँ जिन का दास सुग्रीव भी फिर राम प्रभू को शीश नवाते हैं वजरंग बली उस महाबली की का खा आते हैं अम पथा सुनाचे हैं वे ख्यानी गुण के निगार जै नहा देल वनुमान वे ख्यानी गुड के निगार जै नहा देल वनुमान बाली के भैसे मैंने ये बसती अलग बनाई है मेरी ही जान का दुश्मन भगवन मेरा भाई जब किसा सुग्रीव का मेरे राम ने सुन लिया कर दूंगा बाली का वद ये उसको वचन दिया इक बान चला कर राम प्रभू बाली का वद किये राज ताज सुग्रीव को वापस प्रभू जी सौप दिये बाली के सुत अंगद का भी राज भिशेक किया सीता मा की खोज कबिड़ा फिर सुग्रीव लिया गालर सैना को खोज लगाने फिर पहुचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं अज रंग मली उस महा मली की गाथा आते हैं हम कथा सुनाते हैं के जानी बुड़ के निखा एं नहा मेरे हनुआ ले अपनी वानर सैना बज रंगी निकल पड़े राम की मुत्र कले कर वोसिय खोज को चल पड़े जामबंत अंगद नील और नल जैसे वानर भालू राम कारी करने निकले थे भग्त ये श्रद धालू खोज लगाते भीत गया उनको पूरा इक मास बेचारे वानर खो वैठे सिया मिलन की आस गिद संपति ये सोच रहे थे देख कितने वानर करूंगा वानर भालू का मैं भोजन जी भरकर फिर देख संपति को सारे वानर डर जाते हैं पजरंग भई उस महाबली की काखा आते हैं हम तखा सुनाते हैं देख्यानी जुडके निदाथ जैनाहा दील हनुमाद देख्यानी जुडके निदाथ जैनाहा दील हनुमाद करते थे वानर आपस में जटायू की बाते राम के कारण प्राण जिये जब सुन संपति जीन अंगद ने उने राम प्रभू की घटना बत लाई सिया की रक्षा है तु जटायू ने मुक्ति पाई सुनवा नर भालू से ये सब संपति जीरो पड़े क्यूंके जटायू भक्कोन के भाई थे बड़े प्रन्तु राम का दुखडा सुन दुख अपना भूल गए भूल के अपना दुख वो प्रभू के दुख में खो गए संपति सब को सीता मा का पता बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं अजलंग मली उस महा मली की काथा आते हैं वम कथा सुनाते हैं ते जानी दड़के निखान ए नहा मेर हनुआ ते जानी दड़के निखान ए महा मेर हनुआ प्रिकूट पर्वत परिक नगरी लंका पुरी है अशोक वाटिक में माता शोका कुल बैठी है जाओ राम के भक्तो राक्षस नगरी में जाओ रावन से छुड़ा कर सीता माता को लेकर आओ मैं बुढ़ा हूँ नहीं तो मैं भी चलता तुम्हारे साथ अब सीता माता की बजरंगलाज तुम्हारे हाथ ये सीता के गिरे अभूशन बतलाते हैं साथ राम लखन का नाम ले मया करती है विला वानर सुनमा के हाल को सारे रोते जाते हैं बजरंगली उस महापली की का भागाते हैं वाम पत्था सुनाते हैं वे ज्यानी जुड़के निगार जैनाहावीर वनमार वे ज्यानी जुड़के निगार जैनाहावीर वनमार देख देख वानर भालू वो सागर बड़ा विशाल हिम्मत हारे वैठे थे वो हो गए थे निढाल कौन भला कर सकता है ये गहरा सागर पार उड़त नहीं सकते थे वानर वेचारे लाचार अंजनि सुत भी श्राप के कारण बैठे थे चुपचार जामवंत जब याद दिलाया शक्ती का प्रतार सहसा बजरंगी ने बनाया परवत साकार उड़ने लगे सागर के उपर जब वो पवन कुमार वानर गण श्रीराम की जै जैकार लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बजरंग मली उस महा मली की काथा काते हैं हम कथा सुनाते हैं ते जानी दुण के निखा ऐ महा मीर हनुआ ते जानी दुण के निखा देखा जब सागर ने बजरंग उड़ते आते हैं राम कार्य करने को राम के भक्त जाते हैं मैनाक परवत से बोले इनको प्रणाम करो हाथ जोड कर इनस कहो मुझे परविश राम करो सुन मैनाक परवत की अर्ज ये बोले बजरंगी खन भी नहीं रुक सकता यहां मुझे जाना है जलदी देवों ने लेनी चाही जबून की परिक्षा रूप बना बेडोल सामने आ गई सुर्सा सुर्सा के मुख में जाकर हनुमत वाहर आते हैं बजरंग भई उस महाबली की का घा आते हैं हम कखा सुनाते हैं देग्यानी जुड़के निधार जैनाहा देल हनुमा देग्यानी जुड़के निधार जैनाहा देल हनुमा रामकार्य में वाधा बनी जब सिंग का राक्षसी मोत के घाट उसे भी उतारे वावा भजरंगी कुछ ही समय में वो तिकूट परवत पर पहुँच गए राक्षस नगरी के सारे ही रस्ते समझ गए रावन की नगरी का सारा भेद जान लिया सीता मा से शीग मिलू ये मन में ठान लिया सोच रहे थे अपने मन में बजरंग बलधारी कहते राम तो उठा के ले जाता लंका सारी अब सुख्षम रूप बनाके वो लंका में जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं अज लंग मली उस महा मली की काथा आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये जानी बढ़के निगार मैं महा मेर हनुमार ते जानी बढ़के निगार मैं महा मेर हनुमार अधिश्टा त्रिदेवी ने उनको जाते देख लिया राम दूत बजरंग बाला का रस्ता रोपिया तब राम के प्यारे अंजनी लाला बजरंगी बलदाई निर्ण किये उसे मारने का कुछ नहीं देर लगाई किये प्रहार उस राक्षसी पे जब बजरंग बली मुर्चित होकर लंकी नीधरती पर गिल पड़ी कुछ ही देर में उठकर बोली हो तुम ही हनुमान असुर्वंश का अंतु तुम्हारे हाथों है बलवान महाबली लंका के अंदर पहुँची जाते हैं बजरंग बली उस महाबली की का घागाते हैं हम पधा सुनाते हैं वेग्यानी जुड़के निगार जैनाहा देल वनमान वेग्यानी जुड़के निगार जैनाहा देल वनमान मा सीता को बजरंगी ने कभी न था देखा नहीं खबर थी उनको मा का रूप कैसा था सबसे लगशया पर देखी एक सुन्दर सी उटी उसके को मल अंगों पर ते जड़े हुए मोपी उसे देख बजरंगी सोचे ये है जान की प्यारी उचल उचल कर पसंद तासे एक किलकारी मारी ग्यान और गुण के सागर ने फिर मन से किया विचार राम वियोग में सीता मा नहीं कर सकती शिंगा मा सीता को खोजन फिर गो आगे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं अजरंग मली उस महा मली की दाथा काते हैं अम तथा सुनाते हैं ये जानी बुण के निखा ए नहा मेर हनुआ ये जानी बुण के निखा है महामीर हनुआ राक्षस नगरी में एक ऐसा भवन भी देखा था जहां पे करते भक्त विविशन राम की पूजा ब्राम्हन वेश बना बजरंगी राम राम जपने लगे सुनून की आवाज विशन बाहर आ गए भक्त विविशन ने बाबा बजरंगी से पूछा वानर क्या तू दूत है मेरे राम प्रभु जी का कैसे है मेरे राम प्रभु मुझे जल्दी से बतला मेरे लिए क्या लाया है तू उनका संदेशा भक्त विविशन को बजरंगी फिर बतलाते हैं बजरंग मेरे उस महापली की का घागाते हैं वाम पत्था सुनाते हैं मेरे राम प्रभु मेरे राम प्रभु मेरे राम प्रभु मुझे जल्दी से बतला मेरे राम प्रभु मेरे रामा प्रभु मेरे राम प्रभु ecosystem